आपके पास थ्री जॉब्स हैं और वो वीक के एंडिंग में सात अक्टूबर 2010 को ख़त्म हो रही है। आपको टोटल बनाना है कॉस्ट शीट के साथ। जॉब नंबर वन टू थ्री है और वर्क ओवरहेड जो बने फिफ्टी परसेंट डायरेक्ट लेबर के हो, office overhead ten percent work cost के ऊपर आए। What shall be the job price if ten percent profit is desired on the supply price. मुझे पता ही नहीं मेरा सप्लाई प्राइस कितना है, सेल कितना है, तो मैं क्या करूँगी, ओन कॉस्ट निकाल लूँगी इसको दस बटे नब्बे करके। चलो देखते हैं स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट। सबसे पहले डायरेक्ट मटेरियल लिया, डायरेक्ट लेबर, डायरेक्ट एक्सपेंस, तीनों को मिलाकर क्या आ गई, प्राइम कॉस्ट। वर्क ओवरहेड कितना हो, fifty percent of direct labour. Labour कितने के, सोलह सौ, सोलह सौ का आधा आठ सौ, अठारह सौ का हाफ नौ सौ और चौबीस सौ का हाफ बारह सौ। आपकी क्या निकल आई, वर्क कॉस्ट। ऑफिस ओवरहेड जो हो वो दस परसेंट हो वर्क कॉस्ट का, मतलब जो अभी अभी आया है उसका टेन परसेंट। तो ऑफिस ओवरहेड टेन परसेंट बन गए, फोर्टी एट हंड्रेड का ten percent four eighty, fifty seven hundred का टेन परसेंट फाइव सेवेंटी, दस हज़ार छः सौ का एक हज़ार साठ रुपये। टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ गई। इस टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर मुझे दस बटे नब्बे निकालना है ताकि मेरे पास सप्लाई प्राइस निकल आए। तो मैंने पाँच हज़ार दो सौ अस्सी का टेन इंटू नाइन्टी किया तो मेरा five hundred eighty six point six आएगा। इन्होंने five hundred eighty seven exact लिया हुआ है, ठीक है। तो आप पॉइंट्स में भी ले सकते हो और सीधे भी कर सकते हो। तो आपका जॉब प्राइस यहाँ पर निकल आया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, illustration number two. The following information is extracted from the job ledger in respect of job number one zero two. Material six thousand लिख दिए, wages hundred hours at the rate of ten per hour, कितने हो गए, थाउजेंड के। Variable overhead incurred of all job is six thousand for four thousand, चार हज़ार के लिए छः हज़ार रुपये का खर्चा आया है। तो सिक्स थाउजेंड अपॉन में फोर थाउजेंड मल्टीप्लाई इंटू हंड्रेड, कितना वेरिएबल ओवरहेड हुआ, डेढ़ सौ रुपये का। तीनों का टोटल किया, टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितनी आ गई, सात हज़ार एक सौ पचास रुपये। उसके बाद वो क्या कहता है, find the profit if the job is billed for seventy five hundred. आपको प्रॉफिट बताना है अगर उस जॉब का बिल पचहत्तर सौ रुपये में तैयार हुआ है, मतलब सेल प्राइस उसने बता दिया सेवेंटी फाइव हंड्रेड, तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड में से seven thousand one hundred fifty rupees less किया तो थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का प्रॉफिट आ गया। नेक्स्ट देखो, है ना छोटे छोटे से क्वेश्चन ये। Sahitya Bhavan printing limited took up two jobs, two jobs यानी कि जॉब नंबर 201 और job number 202। Material supplied 5200, job number 2 में है 3600। मटेरियल हमने 5200 क्यों नहीं लिखा? क्योंकि मटेरियल से रिलेटेड दो ट्रांजैक्शंस थी। कहते हैं मटेरियल रिटर्न टू स्टोर 400 रुपये का वापस कर दिया जॉब नंबर 202 में, तो मैं क्या करूंगी, 3600 रुपये में 400 रुपये माइनस कर दूंगी क्योंकि वापस कर दिया। Material transferred from job number 201 and 202, दो चार सौ रुपये का मटेरियल 201 से ट्रांसफ़र होकर 202 में चला गया, जहाँ से ट्रांसफ़र हुआ वहाँ से माइनस, और जिसके पास पहुँच गया वहाँ पर प्लस हो गया। ठीक है, तो समझ आ रहा है ना नीचे। तो आपकी एग्जैक्ट वैल्यू कितनी आ गई, जॉब नंबर 201 का मटेरियल 4800 और उसका 3600। वेजेस 10 पर आवर के हिसाब से निकालने हैं, 100 into ten thousand, eighty into ten eight hundred, तो टोटल कॉस्ट कितनी आ गई 5800 और 4400। नेक्स्ट देखो, the following information for the year ended 31st December 2010 is obtained from the books and record is a factory. Raw material supplied from store, completed job का इतना है, वर्क इन प्रोग्रेस का इतना है। पहले नीचे देख लेते हैं हमें बनाना क्या क्या है। Work in progress ledger control account, completed job ledger control account, cost of sales account. पहला मुझे वर्क इन प्रोग्रेस बनाना है, यानी कि मुझे सारा जो आइटम उठानी है मटेरियल वेजेस वो वर्क इन प्रोग्रेस के ही उठाने हैं। चलो उठाते हैं इनको। वर्क इन प्रोग्रेस का मतलब है काम अभी चल रहा है, फिनिश्ड नहीं हुआ। वर्क इन प्रोग्रेस का रॉ मटेरियल था 32, वेजेस थे 40 के, एक्सपेंसेस थे 4000, प्राइम कॉस्ट हुई 76 की। फैक्ट्री ओवरहेड जो आए 80% ऑफ वेजेस हो, वेजेस थे आपके 40,000 के, 40,000 का 80% कितना हुआ 32,000। ये यहीं पर ख़त्म हो गया क्योंकि फैक्ट्री से ऑफिस में वो अभी नहीं गए, अभी काम आपका वर्क इन प्रोग्रेस में ही है। वर्क इन प्रोग्रेस का क्योंकि इसी में से ऐड होते हैं वर्क इन प्रोग्रेस, इसी में से लेस हो जाते हैं। अब
मैम जैसे प्राइम कॉस्ट के नीचे वर्क कॉस्ट लिखते थे, अब इसके नहीं, अब इसके नीचे क्या लिखेंगे?
वैसे कर सकते हो आप सिंपल तरीके से, कुछ नहीं लिखना, यहीं ख़त्म हो गया ये क्वेश्चन।
ऐसे
अब मुझे क्या बनाना है, completed job ledger control account बनाना है। कंप्लीटेड वाले का रॉ मटेरियल 88 लिखा हुआ है, wages 1 lakh, expense 10,000, material return to store 1000। इसका मतलब 88 में से पहले 1000 माइनस कर दो ताकि रिटर्न टू स्टोर हो जाए। 80% वेजेस का 1 लाख का 80% कितना हुआ 80,000। ऑफिस ओवरहेड जो आए वो 25% हो फैक्ट्री का, ऑफिस ओवरहेड जो आए वो 25% हो फैक्ट्री का। फैक्ट्री कॉस्ट थी दो लाख सत्तर हज़ार रुपये, पच्चीस परसेंट कर दिया सिक्स नाइन टू फिफ्टी आ गया, ये यहाँ ख़त्म हो गया। समझ आ रहा है ना वर्क इन प्रोग्रेस और कंप्लीटेड का, क्योंकि फिनिश्ड वाली बात आ जाती है फिर। अब हमें कहता है सेलिंग वाला जो खर्चा है वो दस परसेंट है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, और आपकी कंप्लीट जॉब चार लाख दस हज़ार में है, मतलब सेल प्राइस दे रखा है आपको। आपका सेल प्राइस आया चार लाख दस हज़ार, कंप्लीटेड जॉब की वैल्यू थी ऊपर तीन लाख छियालीस हज़ार दो सौ पचास रुपये, इसका दस परसेंट लिया सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड चौंतीस हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये, चार दस में से दोनों माइनस कर दिए तो प्रॉफिट कितना हुआ उनतीस हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये। इलस्ट्रेशन नंबर फिफ्थ देखिए। Find out in the suitable job statement from the selling rate per ton of special paper manufactured. अब मुझे आप बताओगे कि इसमें प्राइम कॉस्ट कैसे आएगी। डायरेक्ट मटेरियल में पेपर पल्प हंड्रेड टन के हिसाब से 500 पर टन कितना हुआ पचास हज़ार रुपये। Other miscellaneous material twenty ton three hundred per ton के हिसाब से छः हज़ार, तो टोटल डायरेक्ट मटेरियल कितना हुआ फिफ्टी सिक्स थाउजेंड। लेबर पे आ जाते हैं, हंड्रेड स्किल्ड मैन है at the rate of five per day for the twenty days, hundred into five into twenty ten thousand, fifty into three into twenty three thousand, तो टोटल लेबर कितनी हुई तेरह हज़ार की। एक्सपेंस ले लिए, स्पेशल इक्विपमेंट पाँच हज़ार, स्पेशल डाइज दो हज़ार, सात हज़ार हो गए। मतलब मटेरियल लेबर एक्सपेंस तीनों का टोटल किया, प्राइम कॉस्ट कितनी आ गई सेवेंटी सिक्स थाउजेंड की। कहता है वर्क ओवरहेड जो बने वेरिएबल वाले सौ परसेंट हो डायरेक्ट लेबर का, बताओ डायरेक्ट लेबर कितनी की थी आपकी तेरह हज़ार, तेरह हज़ार का सौ परसेंट तेरह हज़ार ही हुआ। फिक्स्ड जो बने उस तेरह हज़ार का साठ परसेंट हो तो तेरह छः अठहत्तर हुआ, सेवेंटी एट हंड्रेड आ गया। उसके बाद कितना आया बीस हज़ार आठ सौ, टोटल कर लिया ninety six thousand eight hundred. इसी में से सेल ऑफ वेस्ट पेपर एक हज़ार रुपये यहाँ माइनस हो जाएंगे। वर्क ओवरहेड यानी कि काम करते हुए ही वेस्टेज हो गई ना, वो माइनस होगी साथ के साथ। वर्क कॉस्ट आ गई आपके पास। ऑफिस ओवरहेड जो बने कितना हो टेन परसेंट हो वर्क कॉस्ट का, पचानवे हज़ार आठ सौ का टेन परसेंट कितना हुआ नौ हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये। सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन जो बनना चाहिए वो पंद्रह परसेंट हो वर्क कॉस्ट का, यानी कि पचानवे हज़ार आठ सौ का पंद्रह परसेंट कितना आया चौदह हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये। टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ गई एक लाख उन्नीस हज़ार सात सौ पचास रुपये। उसके बाद उसने क्या कहा कि फिनिश्ड पेपर मैन्युफैक्चर्ड नहीं, प्रॉफिट जो आए वो टेन परसेंट हो टोटल कॉस्ट का, उस कॉस्ट का एक लाख उन्नीस हज़ार सात सौ पचास का दस परसेंट कर दिया, एक जीरो कम हो गई तो आपके पास सेल निकल आई एक लाख इकतीस हज़ार सात सौ पच्चीस रुपये। और फिनिश्ड पेपर मैन्युफैक्चर एट्टी टन है तो एट्टी टन के हिसाब से हमने उसकी वैल्यू डिवाइड करके निकाल दी कॉस्ट से, ठीक है।